Good morning everyone, welcome back to my channel once again. और काफ़ी दिनों के बाद आज मैं एक वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए। तो कल दशहरा ख़त्म हुआ, पूजा संपन्न हुई। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले Authorization letter के बारे में बात करेंगे। बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी Authorization letter के बारे में कि उसका फॉर्मेट कैसा होता है, प्रोसेस क्या है, कितनी दिन की वैलिडिटी है, वगैरह वगैरह वगैरह। तो उस सब के बारे में बात करने की कोशिश करेंगे। और जिन लोगों को ये वीडियो बोरिंग लगेगा वो स्किप कर सकते हैं। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बहुत ज़रूरी चीज़ मैं बता, मैं एक इनिशिएटिव स्टार्ट कर रहा हूँ जिसमें मैं एक वीडियो, हर वीडियो स्टार्ट होने से पहले एक छोटा सा मैसेज आप लोगों के लिए रखूँगा। जो चीज़, क्योंकि मैं भी देखा हूँ इग्नोरेंस इज़ ब्लिसफुल, मैंने भी कोशिश की है कि मैं जो चीज़ नहीं जान रहा हूँ और अगर मुझे वो अच्छा लग रहा है तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो आज बात करते हैं दोस्तों बहुत ही बेसिक सा चीज़, इंस्टा स्टोरी मैंने अपडेट कर दिया था इस बारे में, पर जो लोग मुझे इंस्टा में फॉलो नहीं करे वो लोग इंस्टा पे फॉलो कर ले। और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन दबाएँ। तो बात करते हैं इंस्टा स्टोरी से इतर अब हमारी बात होती है। तो ये जो देख रहे हो बत्तीसी, कहावत है कि बत्तीसी दांत जो है आपकी कामयाबी की निशानी होती है। अगर आप दांत क्लीन एंड क्लियर रखते हो तो लोग पहला इंप्रेशन, इनिशियल इंप्रेशन दांत ही पड़ता है स्माइल के साथ। तो हम बात करते हैं आज के ज़माने में कमर्शियलाइजेशन बहुत ज़्यादा है। जो भी टूथपेस्ट वगैरह आते हैं आप लोग यूज़ करते हैं, ख़रीदते हैं, आ, बोलते हैं जो लोगों को ग्राहक जो होता है वो कोरा कागज़ होता है, तो हर समय हर चीज़ को देख के यूज़ करना चाहिए। पर मोस्ट ऑफ द टूथपेस्ट दोस्तों जो मार्केट में अवेलेबल है अभी भी, जो आयुर्वेदिक कॉन्सेप्ट, मैं किसी कंपनी का नाम नहीं लूँगा बिकॉज ना मुझे किसी ने स्पॉन्सर किया है और ना मैं किसी के अगेंस्ट बोलने के लिए मुझे स्पॉन्सर मिला, पर मैं बात करना चाह रहा था मोस्ट ऑफ द टूथपेस्ट उसमें S L S, sodium lauryl sulphate, sodium lauryl sulphate, ये जो होता है ये क्लीनिंग डिटर्जिंग एजेंट एजेंट होता है जो कि कपड़ों में डाला जाता है। लेकिन ये ही एस एल एस आपको आपके टूथपेस्ट और शैम्पूज़ में मिलेंगे। ये लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ख़राबी करता है दोस्तों। टूथपेस्ट जितना केमिकल फ्री रहे उतना अच्छा है। जब हम मार्केट में ये देखना चाहते हैं तो मार्केट में most of the options available नहीं होता है एस एल एस वाला। तो विदाउट एस एल वाला मुझे एक मिला जो मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ और अच्छा फीडबैक है। मैं फिर से बोल दे रहा हूँ, ये स्पॉन्सर्ड नहीं, मैं आपको बताना चाहता हूँ। इस पेस्ट का नाम आप लोगों ने सुना होगा, वीको वज्रदंती। ये क्लीनली एंड सोनली पूरा एकदम हर्ब से बना हुआ है। किसी भी चीज़ को आप जब ख़रीदते हो ना तो उसका इंग्रेडिएंट्स जो होता है ये पीछे का बैक साइड कंटेंट, ये ज़रूर चेक करें। अगर इसमें किसी भी चीज़ में अगर कुछ वैसा सोडियम लॉरल सल्फेट या कैल्शियम कार्बोनेट कुछ भी मिला हुआ है तो don't use it, just skip it. तो ये हो गया टूथपेस्ट के बारे के बाद। इसका लिंक मैं डाल दूंगा, आप चाहे तो ईजी कर दे रहा हूँ। मैं तो सजेस्ट करूँगा सबसे पहले आप मार्केट से लें, क्योंकि ऑनलाइन में थोड़ा दस बीस रुपये ज़्यादा ही होता है, तो मार्केट से लें। और जिनके लिए एक्सेसिबल नहीं है वो ऑनलाइन इस लिंक से ले सकते हैं। ऐसे ऐसे प्रोडक्ट्स के बारे में मैं और लाता रहूँगा, आप फीडबैक दें कि मैं इन सब के बारे में आपको बताऊँगा तो कैसा लगा आप लोग को। अब बात करते हैं Authorization letter के बारे में।
सबसे पहले जाते हैं एक चीज़ जानते हैं कि Authorization letter है क्या। Authorization letter एक लीगल डॉक्यूमेंट है आपके लिए ऑन द बिहाफ ऑफ जिसके नाम पे रजिस्टर होती है बाइक या कार, और अगर उनके नाम अगर वो नहीं चला रहे हैं, कोई और चला रहा है और किसी अदर स्टेट में आपको जाना है, तो आप एक Authorization letter बनवा सकते हैं जिनके नाम पे रजिस्टर्ड है बाइक या कार। तो उसमें होगा आई, जिनका नाम है वो सोली, मैं इनको ऑथराइज़ करता हूँ कि ये मेरे बिहाफ में मेरे बाइक या कार चला सकते हैं। और उसकी एक फ़लाना वैलिडिटीज़ होती है, चाहे आप वो दस दिन के लिए, एक महीना, दो महीना, छः महीना, ऐसा वो बनता है। अब बात करते हैं ये ज़रूरी क्यों होती है। मान लो खुदा ना खास्ता अगर कोई और आपकी बाइक या कार चला रहा है, आपके नाम पे बाइक है और कुछ मिस हैप्स हो जाता है, एक्सीडेंट्स वगैरह हो जाता है, तो जिसको अगर डैमेज हुआ है उसको वो क्लेम नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपके पास Authorization letter है तो एज अ वो एक लीगल डॉक्यूमेंट काम करेगा, आप इस पर इंश्योरेंस क्लेम कर सकते हैं। ये आपको लीगल हैजल से ही बचाता है। लोग, बहुत लोग इग्नोर करते हैं, स्किप करते हैं, क्योंकि ज़्यादातर ये ज़रूरी नहीं पड़ता। पर मैं इतने चार साल से मैं टूरिंग कर रहा हूँ तो मैंने ये रियलाइज़ किया है, जब मैं भूटान गया था या सिक्किम गया था तो मेरा तो खुद के नाम पे मेरी व्हीकल है, पर मेरे दोस्त लोग जो जाना चाहते थे तो वहाँ पे Authorization letter प्रेजेंट करना होता था। भूटान में भी आपको अगर आपके नाम पे बाइक नहीं है और आप किसी आपके पापा के नाम पे बाइक है या आपके मम्मी के नाम पे बाइक है या आपके भाई के नाम पे बाइक है, तो आप उनसे Authorization letter बनवा के ईजिली टूर कर सकते हो। अब बात आती है Authorization letter में डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे। Authorization letter में कुछ नहीं, ज़्यादा कुछ नहीं लगता। एक वो फॉर्मेट होता है, वो फॉर्मेट आपको मैं यहाँ पे अटैच कर दे रहा हूँ, लेकिन ये फॉर्मेट पे नहीं बनेगा, ये कोर्ट में बनेगा। ये कोर्ट में कहाँ बनेगा? ये नोटरी के पास बनेगा। दो सौ से लेकर पाँच सौ रुपये की कॉस्टिंग पड़ती है इसमें, आप अपने हिसाब से नेगोशिएट कर सकते हो। अब आते हैं डॉक्यूमेंट्स के बारे में। तो डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या लगेगा? जिनके नाम पे रजिस्ट्रेशन है उनके रजिस्ट्रेशन कॉपी की रजिस्ट्रेशन कॉपी की फ़ोटो कॉपी, एक फ़ोटो लगेगा और उनका सिग्नेचर लगेगा। आपका क्या लगेगा? आपका एक फ़ोटो लगेगा और सिग्नेचर लगेगा, बस डॉक्यूमेंट्स में। और शायद आधार कार्ड लगे शायद, क्योंकि अभी मैं बहुत दिनों से नहीं बनवाया हूँ तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ शायद ये लग सकता है, बाकी और कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं लगेगा। इसमें आपको कोई माथापच्ची करने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी लॉयर को पकड़े जो नोटरी करता है, ऑथराइज नोटरी जो करता है, उनसे जाके बनवा ले। हाँ सॉरी, एक पचास रुपये का दो स्टैम्प पे लगता है, वो लगेगा, और दो सौ रुपये वकील का खर्चा लगेगा। तो कुल मिला के तीन सौ से लेकर पाँच सौ के बीच में हो जाएगा। इसमें ज़्यादा कुछ था नहीं, आप लोगों की क्वेरीज थी तो मैंने आपको ये वीडियो बनाया। और दूसरी चीज़, बहुत लोग बोल रहे थे क्या अगर मैं किसी स्टेट में ये Authorization letter बनवाता हूँ तो क्या ये ऑल इंडिया वैलिडिटी रहेगी? बिल्कुल ये ऑल इंडिया वैलिड रहेगी, आप अपनी इस ऑथराइजेशन कॉपी को किसी भी स्टेट में चला सकते हो। लेकिन ये कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं है।
दूसरी चीज़, क्या Authorization letter जब हम बाइक ख़रीदते हैं किसी से और बाइक किसी और के नाम पे, उसको नाम ट्रांसफ़र कराने अगर नहीं कराना चाहते तो टेम्परेरी टेम्परेरी तो आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन ये एक परमानेंट सोल्यूशन नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप किसी के और के नाम पे रजिस्ट्रेशन आप सेकेंड हैंड बाइक ख़रीद रहे हैं तो आपको वो रजिस्ट्रेशन फॉर्मेट, वो नंबर चेंज कराना होगा। उसका एक अलग प्रोसेस, उसके लिए मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा। पर यहाँ पे हमारा जो डाउट था Authorization letter के बारे में, मुझे उम्मीद है कि आप ये पूरा क्लियर हो गया होगा। लेकिन अगर फिर भी आप लोगों के मन में कोई शंका रह जाती है तो आप मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। मैं उस हर मैसेजेस का मैं रिप्लाई करता हूँ। आपकी जो क्वेरीज होगी मैं चाहूँगा कि मैं उसको सॉल्व करूँ। तो इसी के साथ दोस्तों वीडियो का एंड करते हैं। मुझे उम्मीद है एक छोटा सा वीडियो था, इन्फॉर्मेटिव वीडियो, आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स, चाहने वाले, परिवार वाले सबके साथ शेयर करें। और always ride hard and always wear a helmet. जय हिंद, जय भारत।